Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, मणिपुर स्टेट का Exam डेट अनाउंस हो चुका है। अभी जल्द ही answer key रिलीज हो जाएगी और जल्दी ही Result आ जाएगा। हम इस वीडियो में ये चर्चा करेंगे कि कब तक ये answer key रिलीज हो सकती है और कब तक Result आ सकता है। ये हम प्रीवियस ईयर के डाटा के अकॉर्डिंग ये देखेंगे कि एनटीए कब तक answer key जारी कर सकता है ये Exam होने के बाद और कब तक Result आ सकता है इसमें। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें जो खास बात है वो ये है कि इस बुक में कॉलेज वाइज कट ऑफ दे रखी है, राउंड वाइज, कैटेगरी वाइज 4 साल की कट ऑफ दे रखी है इसमें, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन से स्टेट में कौन सी कॉलेज मिल सकती है। all india quota के लिए बुक available है जिसमें चॉइस लिस्ट दी गई है, 2023 में आपको कैसे चॉइस फिलिंग करनी है, बॉन्ड डिटेल्स दी गई है। तो आप समय से पहले ही अपना एक रफली वर्कआउट कर लें कि आपको कैसे चॉइस फिल करनी है 23 के लिए। इसी प्रकार से state quota की बुक available है। state quota की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी दी हुई है और हर एक स्टेट वाइज इसमें Counselling प्रोसेस भी दिया गया है। इसमें अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए भी इंफॉर्मेशन दी गई है कि ऐसे कैंडिडेट जिनके Marks कम है उनको अदर स्टेट के private कॉलेज में कहां-कहां पर admission मिल सकता है, उनकी क्या fees है, क्या कट ऑफ रह सकती है। अब बात करें हम एनटीए की नीट के लिए कब answer key जारी हो सकती है और कब इसका Result आ सकता है। तो मैं आपको बताऊं, इसमें प्रीवियस ईयर के डाटा के अकॉर्डिंग अगर हम इसमें देखते हैं तो इसमें जो नीट का Exam हुआ था, हम सबको इस बात का पता है कि ये सेवंथ मई 23 को नीट का Exam हो गया था और मणिपुर स्टेट का जो Exam डेट है वो थर्ड से फिफ्थ जून 23 तक रखा गया है। तो ये Exam कंप्लीट होने के बाद हम आशा कर रहे हैं कि answer key 10 से 15 जून के बीच में रिलीज हो जाएगी। 10 से 15 जून 23 के बीच में answer key रिलीज हो जाएगी। answer key रिलीज होने के बाद में ओएमआर चैलेंज का ऑप्शन मिलेगा और answer key चैलेंज का ऑप्शन मिलेगा। ये 3 से 5 दिन का इसमें टाइम दिया जाता है और ये चैलेंज होने के बाद में फाइनल answer key जारी की जाती है और फाइनल answer key के अकॉर्डिंग ही Result तैयार किया जाता है। अभी Result की जो डेट है एक्सपेक्टेड वो हो सकता है 15 से 20 जून 23 तक, इसके बीच में Result आ सकता है, क्योंकि answer key रिलीज होने के बाद में Result के लिए इतना समय लिया जाता है, 5 दिन का समय लिया जाता है, उसमें answer key चैलेंज होती है और फाइनल आंसर की जारी होती है, ओएमआर भी चैलेंज की जाती है इसी के दौरान। तो ये जो डेट है वो 15 से 20 जून 23 तक ये Result आ सकता है। नीट 23 का Result 15 से 20 जून 23 तक आ सकता है और answer key 10 से 15 जून 23 के बीच रिलीज हो सकती है। इसके बाद में Counselling स्टार्ट हो सकती है। अगर 15 से 20 के बीच में Result आ जाता है ये, तो आंसर सॉरी Counselling स्टार्ट हो सकती है जुलाई 23 के second वीक में। जुलाई 23 के second वीक में ये Counselling स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है और सेशन स्टार्ट हो जाएगा सितंबर 2023 में। ये एक्सपेक्टेड डेट है Counselling की, Result की, answer key की और सेशन स्टार्ट होने की ये जो डेट है वो प्रपोज्ड डेट है यहाँ पर। अब मैं आपको यहाँ पर एक बार प्रीवियस ईयर की डेट्स बता देता हूँ।
सुबह के सात बजे।
इस इस डेट को प्रीवियस ईयर में Result आया था, answer key आई थी, उसके बाद में Counselling स्टार्ट हुई थी और सेशन स्टार्ट हुआ था। ये सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है। तो ये जानकारी थी कि कब आ सकता है नीट का Result, क्योंकि इस प्रकार के बहुत सारे मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि अभी मणिपुर का Exam भी अनाउंस हो गया है और उसके बाद में अभी Result कब आ सकता है, answer key कब आ सकती है। तो ये पॉसिबिलिटी है जो मैंने आपको बताई है। इसमें आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकॉन को प्रेस करके रखें ताकि जैसे ही हम वीडियो डालें आप तक नोटिफिकेशन मिल सके, क्योंकि इस प्रकार के नीट रिलेटेड सारे वीडियो हम हमारे चैनल पर अपलोड करते हैं। इसमें Counselling के इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भी होती हैं और नीट के regarding इंफॉर्मेशन भी होती है। इसके साथ साथ जो स्टूडेंट mbbs कर रहे हैं उसके regarding भी हमारे चैनल पर इंफॉर्मेशन अपलोड की जाती है। तो आप चैनल सब्सक्राइब करके इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।